Okay, so good morning everyone. तो लीडर्स, क्या आपको मेरी आवाज सुनाई दे रही है? तो प्लीज एक बार जल्दी से चैट बॉक्स में बता दीजिए, जल्दी से जल्दी से दोस्तों। सभी यहाँ पे मैसेजेस करेंगे। इस मीटिंग का रूल है कि जो भी पार्टिसिपेट करेगा तो सभी यहाँ पे मैसेजेस जो है वो करेंगे ही करेंगे। साढ़े पांच सौ के साढ़े पांच सौ जो मैसेजेस हैं वो यहाँ पे आने चाहिए। Right right, thank you thank you thank you thank you everyone, thank you thank you so much, thank you so much, thank you so much. So once again a very good morning to all of you. Hi leaders, this is Dharinder Singh from Keva Kaipo Industries head office Ludhiana, और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मॉर्निंग के इस शानदार वेबिनार के अंदर, जो कि हम डेली सुबह आठ बजे यहाँ पे करते हैं। और लीडर्स, ये जो सेशन है ये बेसिकली सुबह सुबह माइंड फ्रेश होता है, तो मोटिवेट करने के लिए और डेफिनेटली हम अपनी personal growth, business growth, team की ग्रोथ हम कैसे कर सकते हैं, उसके लिए ये जो सेशन है वो किया जा रहा है। तो लीडर्स, इस सेशन को हम ध्यान से सुनेंगे। देखिए टाइम ऑलरेडी हो चुका है, तो जैसा कि हमारा ये है कि हम आठ बजे, एग्जैक्ट आठ बजे जो पैनल है वो हम बंद कर देते हैं, ताकि जितने लोग एंटर हो जाते हैं वो हो जाते हैं, बाकी के लोग फेसबुक पे इसको सुन सकते हैं। तो मैं बैक एंड टीम से कहना चाहूंगा कि प्लीज इस पैनल को बंद कर दिया जाए। राइट, तो पैनल जो है दोस्तों वो यहाँ पे बंद हो चुका है, लॉक हो चुका है। Right, thank you thank you thank you everyone, thank you everyone. और तो दोस्तों जो लिंक है फेसबुक का वो आपको आपके कमेंट सेक्शन में आपको मिल जाएगा, तो आप चाहें तो सेशन को फेसबुक पे भी जाके आप सुन सकते हैं इसको। लेकिन आज कुछ जो एक महत्वपूर्ण अनाउंसमेंट है वो भी होने जा रही है। राइट, तो जितने भी हमारे फेसबुक पे जितने भी हमारे डिस्ट्रीब्यूटर्स इसको सुन रहे हैं, हमारे लीडर्स इसको सुन रहे हैं, और जितने भी जूम पे हमारे लीडर्स और डिस्ट्रीब्यूटर सुन रहे हैं, तो आज कुछ अनाउंसमेंट होगा यहाँ पे, तो वो भी देखेंगे, वो भी सुनेंगे कि आज का जो अनाउंसमेंट है वो क्या है, क्योंकि टॉपिक से बिल्कुल मिलता जुलता आज का जो अनाउंसमेंट है वो हमारे यहाँ पे होने जा रहा है। Okay, right, so welcome to Keva Kaipo Industries ladies and gentleman. तो दोस्तों एक बार पहले तो जल्दी से चैट बॉक्स में लिख के बताइए कि हमारे जो कीवा काइपो इंडस्ट्रीज के जो लीडर्स हैं, डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, वो सभी कहां कहां से जुड़े हुए हैं। प्लीज जल्दी से एक बार चैट बॉक्स में लिख के बताइए। Okay, Jabalpur, Howrah, Delhi, Jaipur, Rajasthan, West Bengal, UP, Jharkhand, Pratapgarh, Murshidabad, Orissa, West Bengal, Orissa, Nepal, बहुत बढ़िया, वेस्ट बंगाल, जबलपुर, फरीदाबाद, झारखंड, भागलपुर, बिहार, झारखंड, तोरपा, मुर्शिदाबाद, महाराष्ट्र, कर्नाटका, दिल्ली, पंजाब, कटक, बदरपुर, मुर्शिदाबाद, वेस्ट बंगाल, जौनपुर, उड़ीसा, ललितपुर, लखनऊ, कोल्हापुर, गिर सोमनाथ, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। दोस्तों, मैं सभी नाम नहीं पढ़ पाऊँगा क्योंकि पूरे इंडिया से हमारे जो लीडर्स और डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं वो हमारे साथ जुड़े हुए हैं। तो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मॉर्निंग के इस शानदार वेबिनार के अंदर। और आप सभी अपना अपना कीमती समय निकाल के यहाँ पे आए हैं तो दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के इस मॉर्निंग वेबिनार के अंदर। तो दोस्तों, हमारा ये जो वेबिनार है ये बहुत ही शानदार होने जा रहा है क्योंकि कुछ अलग तरीके से आज हम इसको करने की भी कोशिश करेंगे। और जो भी हमारे डिस्ट्रीब्यूटर्स जो अभी वेटिंग रूम में चल रहे हैं, राइट, तो हर बार की तरह कि आपको फेसबुक पे ही जुड़ना पड़ेगा। अब हम यहाँ पे किसी को भी एंटर नहीं होने देंगे। हर रोज की तरह लगभग डेढ़ सौ से दो सौ, ढाई सौ लोग जो हैं वो वेटिंग रूम में रहते हैं। तो प्लीज उन सभी से रिक्वेस्ट है कि आ, उनको जो लिंक है फेसबुक का वो उनको कमेंट बॉक्स में मिल चुका है, तो वो वहाँ पे उनको ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि आठ बजे हम इस सेशन को एग्जैक्टली बंद कर देते हैं, एंट्री जो है वो बंद हो जाती है। तो thank you so much ladies and gentleman आप सभी का यहाँ पे जुड़ने के लिए। और दोस्तों, आज का जो सेशन हमारा होने जा रहा है वो बहुत ही खास होने जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, welcome to Keva Kipon Industries ladies and gentleman. सबसे पहले तो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज के इस जूम वेबिनार के अंदर। और दोस्तों, आज का वेबिनार करने से पहले एक जो स्टोरी है वो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। जैसे कि स्टोरी हम थोड़ा सा इसको कर रहे हैं कि डेली बेसिस पे कि चलो एक स्टोरी के साथ, एक कहानी के साथ इसको शुरू किया जाए। I hope बहुत सारे लोगों ने जो स्टोरी है वो सुनी भी होगी, लेकिन क्या होता है ना कि समय के साथ साथ जो चीजें हैं वो धुंधली पड़ जाती हैं, लोग चीजों को भूल जाते हैं, राइट। और डेफिनेटली कहानियां सुनना सबको अच्छा भी लगता है। तो दोस्तों, <clears throat> जो शुरुआत करने जा रहे हैं वो इसी चीज से होने जा रही है कि बहुत समय पहले की बात है कि जैसे एक राजा है, राइट, राजा होता था, तो उस राजा के पास उस राजा के पास क्या था कि उस राजा के पास बेसिकली एक बाज होता था जो कि बहुत खूबसूरत और बहुत अच्छी नस्ल का जो बाज होता था वो उसके पास होता था, राइट। अब होता क्या है दोस्तों कि जो बाज होता है तो वो उड़ता नहीं है। बाज जो था वो उड़ नहीं रहा था, यानी कि वो जाता था एक डाली से दूसरी डाली पे वो बैठ जाता होता था। मतलब कि जब भी उसको उड़ने के लिए जो सिपाही थे वो निकालते थे तो वो अच्छे से उड़ता नहीं था, वो मतलब कि अपना एक जगह पे जाके वो बैठ जाता होता था। तो अब राजा ने क्या किया, अब राजा ने वहाँ पे एक घोषणा करवाई, अनाउंसमेंट करवाई कि जो भी इस बाज को उड़ना सिखाएगा उसको हम इनाम देंगे, राइट। तो वो क्या करते थे कि बहुत सारे लोग आए, अब वो उसको पिंजरे से बाहर निकालते थे, वो उसको थोड़ा सा हुश हुश करके उसको उड़ाते थे, तो वो थोड़ा सा उड़ के एक पेड़ पे जाके वहाँ पे बैठ जाता था, राइट। तो वो ऐसा करते बहुत सारे लोग आए, बहुत सारे लोग आए।
उसके बाद होता क्या है कि एक गाँव के एक जो बुज़ुर्ग होता है, उसको वो आता है, वो कहता है कि मैं ट्राई करना चाहता हूँ। तो पहले तो सभी उसके ऊपर हँसते हैं कि इतने बड़े बड़े विद्वान आ चुके हैं, उनसे नहीं हुआ है तो ये महाशय जो है वो क्या करेंगे? तो वो सिंपली कुछ नहीं करता वो। वो देखता है, वो चार पाँच बार उस बाज को उड़ाता है, वो बाज थोड़ा सा उड़ के एक पेड़ पे जाके बैठ जाता है। तो दोस्तों होता क्या है कि वो जो बुज़ुर्ग होता है वो कहता है, वो सिपाहियों का कहता है कि इस पेड़ को काट दो। तो सभी हैरान होते हैं, अरे हम बाग को उड़ाने की बात कर रहे हैं, तू पेड़ काटने की बात कर रहा है। तो वो वही चीज़ कहता है कि आप कुछ ना करो, आप सिर्फ़ इस पेड़ को काट दो। तो वो वैसे करते हैं, वो क्या करते हैं, उस पेड़ को काट देते हैं। तो जब वो पेड़ को काट देते हैं, फिर बाज को पिंजरे से बाहर निकाला जाता है, उसको उड़ाया जाता है हुश हुश करके, वो थोड़ा सा उड़ के वो देखता है कि वो जो पेड़ है वो वहाँ पे नहीं है, और वो कहीं और फिर वो वहाँ पे करने की कोशिश करता है बैठने की, तो वो जो सिपाही है वो वहाँ पे उसको हुश हुश करके उसको वहाँ से उड़ा देते हैं। ग्राउंड होता है, ग्राउंड में एक पेड़ होता है, तो वो देखता है वो थोड़ी देर इधर उधर, थोड़ी देर इधर उधर चलता है, फिर वो बाग जो होता है फिर वो बिल्कुल ऊँचे आसमान में उड़ना शुरू कर देता है, ऊँचे आसमान में उड़ना शुरू कर देता है वो। फिर वो वहाँ पे उड़ता है, फिर वो बहुत ऊपर तक जाता है और फिर वो वहाँ पे उड़ता है। और ये देख के जो राजा होता है वो बहुत खुश होता है और राजा उस बुज़ुर्ग को बुलाता है, वो कहता है कि आपने ये किया कैसे? वो कहता है कि कुछ नहीं, ये जो बाज है नो डाउट कि ये एक अच्छी नस्ल का बाज है, लेकिन इसने अपना एक जो Comfort Zone है वो ढूंढा हुआ था उस पेड़ के ऊपर। इसको उड़ना आता था, ये नहीं है कि इसको उड़ना नहीं आता है, इसको उड़ना आता है, लेकिन इसने क्या ढूंढा हुआ है कि यार उड़ने उड़ के करना क्या है, यहाँ पे एक पेड़ है, पेड़ पे जाके आराम से बैठ जाते हैं। तो दोस्तों हमने क्या किया, उस फकीर ने बोला कि राजा जी हमने वो जो पेड़ है वो काट दिया, उसका वो Comfort Zone है वो हमने उसका काट दिया, राइट। तो अब उसको जगह तो मिली नहीं है। अब वो क्या कर रहा है कि अब वो इधर उधर ऊपर जा रहा है। अब उसको पता चल गया कि मेरा काम तो उड़ने का है, कि अब तो मेरे को ऊपर आसमान में ही है जगह मिलेगी। अब वो आसमान में इसी वजह से जो उसका काम है उड़ना, उसका काम है, अब वो अपनी जो ऊंचाइयाँ हैं वो आसमान में तय कर रहा है। तो दोस्तों यही चीज मैं आपसे कहना चाहता हूं। <clears throat> पहले हमारा Comfort Zone क्या था जूम मीटिंग में, चलो हम इसके एग्जाम्पल लेके देखते हैं। पहले हमारा Comfort Zone था कि कभी भी आके एंटर कर सकते हैं। हम आते थे, कभी भी कोई आठ बज के पाँच मिनट पे आ रहा है और आठ बजे कितने लोग आते थे? सौ लोग, एक सौ बीस लोग, राइट। उसके बाद लोग 600 700 भी हो जाते थे, लेकिन आठ पच्चीस तक हो रहे हैं, आठ तीस तक हो रहे हैं, उसका फायदा क्या है? इंटरवल निकल चुका है, उसके बाद हम यहाँ पे एंटर कर रहे हैं। फिर हमने क्या किया, फिर हमने एक डाली काट दी। फिर हमने बोला कि जो आठ बजे से पहले पहले अंदर एंटर हो जाएगा उसको जगह मिल जाएगी, बाकी के क्या करेंगे, बाकी के फेसबुक के ऊपर चले जाएँगे। तो अब लोगों ने बोला कि नहीं, हमको तो जूम मीटिंग में आना है, हमको तो जूम मीटिंग को अटेंड करना है, राइट। तो बाकी के जो लोग हैं वो फेसबुक पे चले जाते हैं। अब जूम मीटिंग आठ बजे जो पैनल है उसका बंद हो जाता है, आठ बजे जो पैनल है वो बंद हो जाता है और बाकी के अब जो वेटिंग लिस्ट में चल रहे हैं, सौ के करीब जो लोग हैं वो वेटिंग लिस्ट में चल रहे हैं। अब वो क्या कर रहे हैं, या तो वो वहीं पे बैठे रहेंगे या फिर वो फेसबुक पे चले जाएँगे। और फेसबुक पे कुछ लोग बैठे हुए हैं, फेसबुक पे कुछ लोग क्यों बैठे हुए हैं, या तो उनको लिंक नहीं पता है। फेसबुक पे जो लोग बैठे हुए हैं या तो उनको लिंक नहीं पता है, उनको जो आईडी पासवर्ड होता है वो नहीं पता होता है, या फिर यहाँ से जो लोग गए हुए होते हैं, यहाँ से जो लोग गए हुए होते हैं जूम से, फिर वो फेसबुक पे जाके देखते हैं क्योंकि वो यहाँ से लेट हो चुके हैं। लेकिन my dear friend, आज के बाद ये जो डाली है ये भी काट दी जाएगी। जी हाँ दोस्तों, ये जो डाली है फेसबुक पे जितने भी हमारे लीडर्स और डिस्ट्रीब्यूटर जो है वो सुन रहे हैं दोस्तों, बाद आज के बाद मॉर्निंग वेबिनार फेसबुक पे नहीं चलेगा। मैं आपको बताने जा रहा हूं, मॉर्निंग वेबिनार फेसबुक पे नहीं चलेगा, ये डाली काट दी जाएगी। अगर आपको आना है तो आपको जूम पे ही आना है। मैं आपको बताना चाहता हूं, हाँ, जो लोग नहीं जानते हैं, जो लोग कहते हैं कि हमें आईडी पासवर्ड लिंक वगैरह नहीं मिला, मैं आपको बताना चाहता हूं, आईडी नंबर है six five eight four two one two three four seven. ये दोस्तों जूम मीटिंग का जो आईडी नंबर है वो है six five eight four two one two three four seven और पासवर्ड सिंपल सा है वन टू थ्री फोर। इसको एंटर कीजिए और आप जूम मीटिंग में आ सकते हैं, राइट। तो my dear friend, आज के बाद फेसबुक पे ये नहीं चलेगा, क्योंकि हमने देखा है लोग आराम से मस्ती से आके कभी भी उसको सुन रहे हैं, कभी भी उसको कर रहे हैं। हालाँकि वो बनाया आपके लिए गया था, लेकिन हमारा यहाँ पे टारगेट क्या है कि हमने सबसे पहले एक हजार लोग टच करने हैं सुबह मॉर्निंग के वेबिनार में, राइट। कोई अनाउंसमेंट होती है तब हम सभी लोग यहाँ पे आ जाते हैं। तो फेसबुक पे अब जितने भी लोग, जो भी यहाँ पे लोग जो दो हजार, तीन हजार, चार हजार लोग जो भी सुनेंगे, तो उनके, उनसे सिंपल से यही रिक्वेस्ट है, आईडी आपको बता दिया गया है, पासवर्ड आपको सुबह का मॉर्निंग का सेम रहता है, सेम पासवर्ड चलेगा। तो अगर आप सुनना चाहेंगे तो आपको सिर्फ जूम मीटिंग पे आना पड़ेगा, क्योंकि हमारा टारगेट तो जूम मीटिंग पे है।
हमारा टारगेट जूम मीटिंग पे है और हम क्या कर रहे हैं, हमें Comfort Zone, फेसबुक जो है अब वो हमारा Comfort Zone बन चुका है। अरे चलो कोई बात नहीं, क्या हुआ फिर, क्या हुआ, हमने यहाँ पे जूम पे नहीं सुना तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हम जाके फेसबुक पे सुन लेंगे, क्या हो जाएगा उससे, देख सेशन ही तो देखना है। नो my dear friend, हमारा जो मेन मोटिव है डिसिप्लिन रहना, Comfort Zone से बाहर निकलना। दोस्तों ये जो Comfort Zone है, आज का ये जो टॉपिक है ना, इसको थोड़ा सा गहराई से समझिएगा, इसको थोड़ा सा गहराई से समझिएगा। जिस चीज के बारे में बात कर रहा हूं, ये चीज हमें बहुत पीछे तक लेके जाती है। आइए आज इस चीज को समझते हैं। सो लेडीज एंड जेंटलमैन, आज हम बात करने जा रहे हैं Comfort Zone के बारे में। कि Comfort Zone क्या होता है। लोग इसकी ना अलग-अलग परिभाषाएं लेके इसको चलते होते हैं, एक्चुअली में मीनिंग बहुत कम लोगों को पता होता है ये Comfort Zone क्या होता है। आज हम इस चीज को थोड़ा सा डिटेल में जानने की कोशिश करेंगे कि what is comfort zone, comfort zone क्या है, उस चीज के बारे में आज हम यहाँ पे बात करेंगे। तो दोस्तों ये जो Comfort Zone है बेसिकली ये एक बिगेस्ट ट्रैप है, ये फंसाने का एक बिगेस्ट ट्रैप है। लोग इसमें बहुत जल्दी फंस जाते हैं इस चीज में। Comfort Zone में क्या चीज है, अच्छा सबसे पहले तो हम इसको समझते हैं ये जो Comfort Zone है जो क्या है। लोग मान के चलते हैं, हम जैसे ज्यादातर जो लोग हैं हम यही चीज मानते हैं कि भाई साहब कि मान लीजिए कि जब भी हमें लगने लग जाए कि थोड़ा सा चलो अब रुकते हैं, थोड़ा सा रिलैक्स करते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, टीम जो है वो काम कर ही रही है, राइट। तो इस तरीके का हम कहीं पे बैठे हुए हैं, चार पैसे ज्यादा आ जाते हैं तो हम क्या करते हैं, एक अच्छा लेवल हम मेंटेन कर लेते हैं। तो क्या करते हैं कि चलो यार थोड़ा सा अभी ब्रेक लेते हैं, थोड़ा सा अभी रिलैक्स रहते हैं, अब मैं Comfort Zone में हूं, अब मेरे को निकलने की जरूरत नहीं है, तो अब मैं क्या चीज में हूं, अब मैं Comfort Zone में हूं, राइट। My dear friend, यहाँ पे क्या है, when we are not satisfied with current situation but still deal with it, उसे Comfort Zone बोला जाता है। जी हाँ दोस्तों, इस चीज को ध्यान से सुनिएगा, इस चीज को ध्यान से समझिएगा। हमें अंदर से पता है कि जिस जगह पे हम हैं, जिस जॉब में हम हैं, जिस बिजनेस में हम हैं, हमें पता है कि हम अंदर से सेटिस्फाइड नहीं हैं, आज की सिचुएशन से हम सेटिस्फाइड नहीं हैं, चाहे हम किसी भी रैंक पे पहुंच चुके हैं, लेकिन अंदर से पता है कि यार मैं सेटिस्फाइड नहीं हूं, अभी तो इस सिचुएशन से मैं सेटिस्फाइड नहीं हूं, तो उसको Comfort Zone बोला जाता है। जी हाँ दोस्तों, Comfort Zone उसी को बोला जाता है अगर हम अपनी जो करंट सिचुएशन है उससे सेटिस्फाई नहीं है, लेकिन फिर भी, लेकिन फिर भी हम उसी में जी रहे हैं, उसी में चल रहे हैं, वो चीज हमें अच्छी लग रही है, दर्द तो हो रहा है लेकिन अभी उतना नहीं हो रहा है, तो वो चीज क्या है, वो एक Comfort Zone है। मैंने आपको पहले शायद स्टोरी भी आपको एक सुनाई थी, वो जो कुत्ते वाली जो स्टोरी थी, एक कुत्ता है वो बैठा हुआ है, तो एक पर्सन आता है, साथ में एक भिखारी बैठा हुआ होता है, उससे पूछता है कि ये जो कुत्ता है वो ऐसे क्यों, रो क्यों रहा है? वो कहता है कि एक, एक कील है उसके ऊपर बैठा हुआ है। तो वो पर्सन कहता है कि ये उस कील से हट, हट क्यों नहीं जाता है? वो कहता है कि वो इसको दर्द तो हो रहा है लेकिन अभी इतना नहीं हो रहा है कि ये उठ के किसी दूसरी जगह पे चला जाए। वो सेम सिचुएशन, वो क्या है, वो उसका Comfort Zone है कि ठीक है अभी यहाँ पे है, यहाँ पे ठीक है, कहीं दूसरी जगह पे अगर मैं चला गया तो पता नहीं क्या हो जाएगा, पता नहीं मेरे साथ क्या होगा, अगर मैंने घर से बाहर निकला तो पता नहीं क्या हो जाएगा। तो अभी वो Comfort Zone में बैठा हुआ है, नहीं अभी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अभी ठीक है, थोड़ा सा चल रहा है, थोड़ा बहुत जो है वो चल रहा है। My dear friend, अगर आपको उड़ना है, अगर आपको उड़ना है तो अभी जिस करंट जगह पे आप बैठे हुए हैं वो आपको छोड़ना पड़ेगा। बिल्कुल सिंपल सा फंडा है इसका। अगर आप उड़ान भरना चाहते हैं तो देखिए, अगर उड़ान भरना चाहते हैं तो एक जगह को तो आपको छोड़ना पड़ेगा, उससे तो आपको बाहर निकलना पड़ेगा। अब होता क्या है कि जो कैदी होते हैं, आपने देखा होगा, आपने ऐसी बहुत सारी स्टोरी भी सुनी कि जो कैदी होती हैं तो अगर वो 10 साल, 15 साल, 20 साल एक जगह पे जेल के अंदर रहते हैं, तो जब वो बाहर निकलते हैं तो वो रो रहे होते हैं, उनका उस जगह से लगाव हो जाता है। तो वो क्या है, वो एक Comfort Zone हो चुका है उनका, वो एक Comfort Zone मान के चल चुके होते हैं। लेकिन क्या एक्चुअली में वो जेल में रहना एक Comfort Zone है? क्या कोई जेल में जाना चाहता है? नहीं। लेकिन जब किसी एक जगह पे बहुत ज्यादा समय तक रहते हैं तो हम क्या होते हैं, हम एक Comfort Zone में आ जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, अब इसकी भी अंदर से बहुत सारी परिभाषाएं हैं। एक्चुअली क्या होता है, एक ही काम को लगातार करते रहना लंबे समय के लिए, वो फिर क्या होता है, थोड़ा सा बोर लगना शुरू हो जाता है। वो काम में हमें बोरियत महसूस होनी शुरू हो जाती है। एक्चुअली में क्या है, हमें पता है कि काम यही करना है। अब होता क्या है कि अगर आप किसी जगह पे एक काम को कर रहे हो, राइट, तो आप उस काम को कर रहे हो, कर रहे हो, कर रहे हो, तो होता क्या है, उस काम से आपको बेसिकली प्यार हो जाता है। लेकिन ज्यादा समय तक जब हम करते हैं उसको, एक ही काम को हम जब करते हैं, तो वो काम जो है वो हमें बोर लगना शुरू हो जाता है। अब ये जो बोर लग रहा है लेकिन काम हम वो करते चले जा रहे हैं, ये Comfort Zone है। तो काम तो हमें करना है, लेकिन काम का करने का तरीका अगर हम चेंज कर दें, उस काम को करने के तरीके को अगर हम चेंज कर दें तो my dear friend वो हम उस Comfort Zone से बाहर निकल आएँगे। वो उस Comfort Zone से हम बेसिकली बाहर निकल आएँगे। तो एक्चुअली में इस मतलब को समझिए, इस मीनिंग को समझिए, काम हमें करना है। हमें पता है कि यार नेटवर्क मार्केटिंग में हम लोग हैं, नेटवर्क मार्केटिंग में मेरे को एक लेवल अचीव करना है, राइट। अब वो लेवल तो अचीव कर चुके हैं, फॉर एग्जाम्पल आपने वो लेवल जो है वो लेवल भी अचीव कर लिया है, लेकिन स्टिल हम उस Comfort Zone में फंस जाते हैं। उस लेवल को अचीव करने के बाद भी, अब जिन्होंने अचीव नहीं किया है वो भी उसमें फंसे हुए होते हैं कि यार कोई बात नहीं, धीरे धीरे चल जाएँगे। लेकिन जो अचीव कर चुके हैं वो भी उस Comfort Zone में फंस चुके हैं। उनको क्या है, उनको वो जो काम है ना वो बोर लगना शुरू हो जाता है। फिर वो काम को, उस बोरियत को खत्म करने के लिए फिर वो तिकड़म लगाते हैं, फिर वो बहाने ढूंढते हैं उस चीज को करने के बहाने। फिर हम जो चीजें हैं वो एक दूसरे के ऊपर थोपना शुरू कर देते हैं। My dear friend, काम तो हमें करना है, काम हमें करना है, हमें काम करने के तरीके को चेंज करना है, हमें काम करने के तरीके को चेंज करना है। जब ये कोविड से पहले हम लोग फेस टू फेस मीटिंग करते थे, ट्रेनिंग होती थी फेस टू फेस। अब एकदम से जब हम जूम पे आए तो एकदम से हमें अपना जो Comfort Zone है, हमारा Comfort Zone क्या था, फेस टू फेस मीटिंग करना, राइट। अब ऐसा फिर से शुरू हो गया था। अब क्या था कि लोगों का जूम पे आना, उनको वो कंफर्ट, उनको जोन से बाहर निकलना पड़ा, तो वो चीज उनको क्या लगने लगी, शुरू में, शुरू में उनको वो चीज मुश्किल लगने लगी। लीडर से पूछा जाता था, अरे सर लोग इतने नहीं हैं, सर लोगों को नेट चलाना नहीं आता है, सर लोगों का नेट पैक खत्म हो जाता है, सर ये हो जाता है, सर वो हो जाता है। वो सभी चीजें क्या थी, वो सभी चीजें एक्सक्यूजेस थे। एक्चुअली में Comfort Zone से बाहर निकलने से हमें डर लग रहा था। वो वही चीज होती है, करना है काम, लक्ष्य हमारा अब भी वही है, लेकिन अब तरीके जो है वो हमारे पास चेंज होने शुरू हो गए हैं। तो my dear friend, इन चीजों से बाहर निकलिए। और नेटवर्क मार्केटिंग में अगर हम बात करें, अगर आपको लग रहा है कि मेरे पास एक अच्छी टीम है, मेरे पास एक टीम है जो कि मेरे लिए काम कर रही है, मेरे जो, मेरे को जो इनकम है वो तो मिलती ही रहेगी, घर बैठे बैठे मेरे को इन, इनकम मिल रही है, लेकिन इंटरनली मैं उस चीज से सेटिस्फाइड नहीं हूं। मेरे को पता है कि अगर मैं बैठा ना, ये भी सभी बैठ जाएँगे, ये मेरे से भी बड़े कमीने हैं, ये भी बैठ जाएँगे। तो my dear friend, ये जो है ये एक ट्रैप है और जिसमें बहुत सारे लीडर फंसते हैं। अगर आप ये समझ रहे हैं कि मैं एक बहुत बड़ा लीडर बन गया हूं, और मेरी जो टीम है वो काम कर रही है, मेरे को घर बैठे बैठे बोनस आ रहा है, मेरे को अब घर से निकलने की ज़रूरत नहीं है। तो my dear friend ये एक सबसे बड़ा ट्रैप है। ये एक सबसे बड़ा ट्रैप है। जी हाँ दोस्तों नो डाउट कि आपका जो बोनस है, आपका जो लेवल है, वो एक अच्छा लेवल बन चुका है, एक अच्छा बोनस बन चुका है। बट my dear friend एक चीज़ याद रखिएगा, ज़्यादातर जो लीडर्स हैं, वो इस चीज़ से खत्म हो चुके हैं। इस एटीट्यूड से, इस Comfort Zone से वो लोग डिस्ट्रॉय हो चुके हैं, खत्म हो चुके हैं just because of this comfort zone my dear friend इस Comfort Zone से बाहर निकलिए। आपका जैसे जैसे आपका जो लेवल है वो चेंज हो रहा है राइट वैसे वैसे आपकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज है वो चेंज हो रही हैं। बल्कि आप और ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल हो चुके हैं। पहले जैसे शुरुआत की थी एक लेवल तक पहुँचने के लिए, वहाँ पे हमारी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज थी, वहाँ पे हमारी कुछ ड्यूटीज़ थी। अब जब आप एक लीडर बन चुके हैं, अब आपकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं वो आपकी और ज़्यादा बढ़ गई हैं, वो कम नहीं हुई हैं, वो और ज़्यादा बढ़ चुकी हैं। ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं ये और ज़्यादा बढ़ चुकी हैं। My dear friend अगर ऐसा होता, पैसों के मामले में ऐसा होता, तो Jeff Bezos, Elon Musk, Mukesh Ambani, ये सभी तो कब के कब घर बैठ चुके होते। ये तो कहीं बाहर निकलते नहीं, ये तो सारा दिन वहाँ पे घूमते रहते घूमते रहते, कुछ भी करते रहते यहाँ पे। ये लोग फिर भी 16 घंटे 18 घंटे काम कर रहे हैं। उनको पता है, उनको पता है, उन्होंने उस चीज़ को अपना Comfort Zone बनाया हुआ है। अब आपके पास क्या है? अब आपके पास नई लाइबिलिटीज है। पहले क्या करते थे? पहले आप अपने लीडर को कंप्लेंट करते थे, अरे सर देखो यहाँ पे कंप्लेंट आ रहा है, अरे सर देखो यहाँ पे मैंने प्लान दिखा रहा हूँ यहाँ पे कंप्लेंट आ रहा है, अरे सर प्रोडक्ट में कंप्लेंट आ रहा है, अरे सर ये चीज़ हो रही है वो चीज़ हो रही है, कंप्लेंट्स आती हैं। हम पहले अपने लीडर को, अपने अपलाइन को, पहले हम अपने लीडर को कंप्लेंट करते होते थे। बट अब क्या है? अब my dear friend आपने अपनी टीम की जो कंप्लेंट है वो आपने सॉल्व करनी है, कोई ऊपर से आके सॉल्व नहीं करेगा। अब आप लीडर बन चुके हैं, अब आप अपनी टीम की जो कंप्लेंट्स हैं अब आप उनको सॉल्व करेंगे, क्योंकि my dear friend you are a leader now. क्योंकि अभी आप क्या हैं? आप एक लीडर हैं, आप खुद एक लीडर हैं। अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझिए, क्योंकि अब आपके पास एक टीम है। आपको अपनी टीम के लिए एक खुद एक एग्जाम्पल जो है वो सेट करना होता है। अपनी टीम के लिए एक एग्जाम्पल सेट कीजिए, otherwise my dear friend you will lose everything. आपका जो वर्किंग प्रोफ़ाइल है वो चेंज हो चुका है। पहले आ, पहले आप क्या थे? पहले आप एक डिस्ट्रीब्यूटर के तौर पे काम कर रहे थे, आप सीख रहे थे, आप प्लान करते थे, प्रोडक्ट प्रोफ़ाइल डेमो जो भी था वो आप करते थे। पहले क्या करते थे? आप प्लान दिखाते थे, प्रोडक्ट दिखाते थे, डेमो दिखाते थे। आपका लीडर आपको इस चीज़ के बारे में बताता था।
इस चीज के बारे में सिखाता था, इसके बारे में। लेकिन अब क्या है, अब हम क्या बन चुके हैं, अब हम राजा महाराजा बन चुके हैं। अब हम इनमें से कोई भी काम नहीं कर पा रहे हैं, हम कर ही रहे हैं। अरे हमारी टीम करेगी, हम क्यों करेंगे, हमारी टीम करेगी। My dear friend, ये ट्रैप है। अब क्या है, अब आपको प्लान भी दिखाना है, प्रोडक्ट भी दिखाना है, डेमो भी दिखाना है और साथ में आपको अपनी टीम को ट्रेंड भी करना है कि ऐसे करते हैं। उनको चेक कीजिए, उनको प्लान दिखाइए, फिर उनसे पूछिए, अच्छा कैसे दिखाया मैंने, मेरे को करके दिखाओ। उनको प्रोडक्ट दिखाइए, अच्छा कैसे दिखाया है, अच्छा उनको बोलो चलो करके दिखाओ। उनको डेमो दिखाइए, डेमो करके दिखाइए, हाथ पकड़ पकड़ के डेमो करके दिखाइए। अच्छा चलो ठीक है, अब मीटिंग है, चलो अब मीटिंग में जो डेमो है वो परफॉर्म करो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। My dear friend, आपकी टीम को आपको ट्रेन करना पड़ेगा। उनको ट्रेन कीजिए, उनको टीच कीजिए, उनको दिखाइए करके। हैंडल your team, अपनी टीम को हैंडल कीजिए। क्या आप लीडर नहीं बनना चाहते हैं? क्या आप बनना नहीं चाहते हैं? My dear friend, बिल्कुल सिंपल सी चीज मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूं, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जिसको हम लोग लूज कर जाते हैं। ज्यादातर जो फेल्योर का कारण बनता है वो यही होता है कि हम हमेशा अपने Comfort Zone के ट्रैप में फंस के रह जाते हैं। एक लेवल अचीव करने के बाद हम सोचते हैं कि नहीं अब तो बहुत अच्छा जो लेवल है वो अचीव कर लिया है। नो my dear friend, उसके बाद जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, जो लाइबिलिटीज है, वो पहले से ज्यादा बढ़ जाती है। एक्सपेंसेस, लोगों की सोच क्या है, एक्सपेंसेस लोगों के बहुत बड़े होते हैं, इनकम बहुत छोटा होता है। तो हमारी सोच क्या रहती है, हमारी सोच क्या रहती है कि अरे भाई खर्चों को कम कर लो, जो इनकम है, इनकम, इनकम से जो खर्चे हैं उनको इनकम को कम कर लो, जो सोच रहती है। लेकिन my dear friend, ये जो सोच है ये नॉर्मल आपको उस ट्रैप में फंसा के रखती है, जो Comfort Zone का जो ट्रैप है कि नहीं यार यहाँ पे मैं ठीक हूं, बस इतना बहुत है, जिंदगी चल रही है, कट रही है, बस ठीक है, बहुत है। आपकी जिंदगी कट जरूर सकती है, लेकिन आप जिंदगी को जी नहीं सकते हैं। जो आपके जो सपने जो आपने देखे हैं उनको नहीं जी सकते हैं। जो सपने को देख के आपने इंडस्ट्री को ज्वाइन किया था, आपने नेटवर्क मार्केटिंग को ज्वाइन किया था आपने, my dear friend, we will try to minimize our expenses. हम अपने एक्सपेंसेस को मिनिमाइज करने का, उसको कम करने का, हम सोचते हैं कि इनकम तो इतना है, ठीक है, तो एक्सपेंस जो है वो हम कम कर लेते हैं। लेकिन my dear friend, यहाँ पे क्या है, अगर आपके एक्सपेंसेस हैं तो अपनी इनकम को बढ़ाने के बारे में क्यों नहीं सोचते हैं? कभी ऐसा क्यों नहीं सोचा है कि हम अपनी इनकम ही इतनी बड़ी कर लें कि एक्सपेंसेस हमें, ये हमें कुछ भी नहीं लग रहे हैं। एक्सपेंसेस क्या होते हैं, कभी इनके बारे में सोचते नहीं है। ऐसा क्यों नहीं सोचते हम लोग?
ये जो सोच है my dear friend try to increase your income अपनी इनकम को बढ़ाने के बारे में सोचिए। हम अपने एक्सपेंसेस को कम करने के बारे में सोचते हैं। अरे इनकम को बढ़ाइए ना पुश कीजिए इनकम को बढ़ाइए। हम लोग क्या करते हैं? एक्सपेंसेस को कम कर लेते हैं। तो यही एक ट्रैप है। ये आपको सारी ज़िंदगी आगे नहीं बढ़ने दे सकता है। सारी ज़िंदगी आप एक्सपेंस को कम करने में, उसको कम करने में लगे रहेंगे। सारी ज़िंदगी की यार थोड़ा सा कम कर लो, कोई बात नहीं है। नहीं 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 खर्चा ज़्यादा हो रहा है तो मैं इनकम इतनी है नहीं तो इसको कम कर लो। My dear friend जो ड्रीम आपने सोचा हुआ है, वो इस चीज़ से कभी भी पूरा नहीं हो सकता है। अपनी इनकम के ऊपर फोकस कीजिए। हम फोकस किसके ऊपर करके चल रहे हैं? एक्सपेंसेस के ऊपर। अपनी इनकम के ऊपर ध्यान दीजिए कि हम अपना इनकम जो है, जो बोनस है, हम उसको बढ़ाएँगे, उसको इंक्रीज करेंगे। तो रिज़ल्ट क्यों नहीं मिलेगा? रिज़ल्ट क्यों नहीं मिलेगा? अरे आपको एक्सपेंसेस की तरफ़ कभी देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि कितना खर्चा हो रहा है। अभी हम सभी लोग क्या करते हैं? घर में ज़्यादातर माहौल क्या रहता है? लाइट बंद करने का। अब जब पता है इनकम इतना है तो कभी लाइट की तरफ़ कभी ध्यान ही नहीं जाएगा। कभी इन चीज़ों, ये जो छोटी छोटी चीज़ें, ये क्या है? ये डिस्ट्रैक्शंस हैं। These are distraction ये आपको डिस्ट्रैक्ट करती है ये चीज़ें। बजाय आपको इनकम के ऊपर ध्यान लगाने के एक्सपेंसेस के ऊपर ध्यान जा रहा है कि यहाँ पे लाइट बंद करनी है स्विच बंद करना है मोटर बंद कर दो, ये बंद कर दो। ऐसी आवाज़ें सभी के घरों से सुनने को मिलती हैं। ज्यादातर जो लोग हैं, उनके घरों से यही आवाज़ें सुनने को मिलती हैं। ठीक है, मान लिया रिसोर्सेज है, उनका ध्यान से उनका हमें करना चाहिए, लेकिन these are distraction इनकी वजह से लोगों के घर में झगड़े होते हैं, आप जानते हैं इन चीज़ के बारे में राइट तो my dear friend change it तो दोस्तों, आपने जो शेर है वो आपने देखा होगा राइट आपने जो शेर है वो देखा होगा। अब ये जो शेर है, अब बेसिकली क्या है कि इसको अपने खाने पीने के ढूँढने के लिए शिकार करना पड़ता है। कभी कभी भूखे पेट सोना पड़ता है, कभी शिकार हो गया तो खा लिया, कभी नहीं हुआ तो भूखे पेट सो रहे हैं। क्या कर सकते हैं? बारिश आ रही है, बाढ़ आ रही है, जो भी चीज़ें आ रही हैं, तूफानी जो आफतें आ रही हैं, वो सब कुछ आ रही है। और एक शेर होता है सर्कस का। अब ये भाई साहब जो सर्कस वाले शेर हैं, इनको ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। तीन टाइम इनको खाने का मिल रहा है, गोश्त मिल रहा है इनको खाने का अच्छा मीट मांस अच्छा मिल रहा है इसको खाने का, बैठे बैठाई मिल रहा है इसको खाने का। इसको कभी इसको कभी भूख की चिंता नहीं है, पेट की कभी चिंता नहीं है इसको। अरे क्या है, सुबह दोपहर शाम को हमारे को खाना मिल रहा है, राइट? और क्या है, और इसको यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं है, सर्कस में है, पड़ा हुआ है, पिंजरे में आसानी से शांति से पड़ा हुआ है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन जब इसको वहाँ पे सर्कस में इसको वहाँ पे लाया जाता है, तो जैसे ही इसका जो मास्टर होता है सर्कस का, जो इसका बॉस होता है, वो बोलता है उठ, भाई साहब बोलते हैं, कोई बात नहीं दिक्कत सर। उड़ जाते हैं, वो उठ जाता है। उसको बोलता है, बैठ जाओ, वो बैठ जाता है। उसको बोलता है, खड़े हो जाओ, खड़े हो जाता है, बैठ जाने को बोलो, बैठ जाओ। उसको बोलो, आग के गोले से बीच में से कूद के दिखा, वो उसमें भी कूद के दिखाता है। जंगल में जो खुला शेर है, क्या हम उसको ऐसा करने के लिए बोल सकते हैं? भाई साहब, हम पिंजरे में कैद होते हैं जब हम शेर को देखने के लिए जाते हैं, एक बस में बैठने उसको देखने के लिए जाते हैं। तो यहाँ पे आपको लगेगा कि जो सर्कस का जो शेर है, इसकी जो ज़िंदगी है, ये बहुत अच्छी कट रही है, इसको तो तीनों टाइम खाने का मिल रहा है। लेकिन जिस प्रेशर में ये जी रहा है, क्या ये जो जंगल का शेर है, ये पिंजरे में कैद होने के लिए, उठने बैठने के लिए ये पैदा हुआ था? नो my dear friend शेर जो पैदा हुआ था, वो जंगल पे राज करने के लिए पैदा हुआ था। वो शिकार करने के लिए पैदा हुआ था। वो दौड़ने के लिए, भागने के लिए, अपनी मन मर्ज़ी करने के लिए पैदा हुआ था। तो आप किस तरह के शेर हैं? आप किस तरह के शेर हैं? यहाँ पे लिखेंगे कि सर हम तो जंगल के शेर हैं, लेकिन काम सर्कस वाला कर रहे हैं। हम सभी काम कौन सा कर रहे हैं? सर्कस वाला काम कर रहे हैं। कहने को, अरे कहने को क्या जाता है? कहने को हम सभी जंगल के शेर हैं, लेकिन हम काम कौन सा कर रहे हैं? सर्कस वाला काम कर रहे हैं। सर्कस वाला, हम एक Comfort Zone में बैठे हुए हैं और हम उस सर्कस के शेर की तरह हम वहाँ पे काम कर रहे हैं। तो my dear friend, इस ट्रैप से बाहर निकलिए। ये जो Comfort Zone हम लोग अपना बना के बैठे हुए हैं ना, इस ट्रैप से बाहर निकलिए। और मेरे को पता है इस ट्रैप से बाहर निकलेंगे, निकलवा के हम लोग छोड़ेंगे ही छोड़ेंगे इस ट्रैप से। तो दोस्तों, आप इनमें से कौन से हैं वो आपको डिसाइड करना है। आप जंगल के शेर हैं, आप सर्कस के शेर हैं। बोलने को जंगल के शेर बोल सकते हैं, लेकिन काम करने के लिए हम सर्कस के शेर लग रहे हैं। हम हैं सर्कस के शेर, अपने अपने ट्रैप में फंसे हुए हैं, अपनी अपनी जगह पे फंसे हुए हैं। हर जगह पे आप अपनी अपनी जगह पे फंसे हुए हैं। तो my dear friend, अपने Comfort Zone से बाहर निकलिए, राइट? तो thank you so much ladies and gentleman. और दोस्तों, मैं जाते जाते आपको एक और चीज जो है वो आपको मैं याद दिलाना चाहूँगा। चलिए, जो हमारे द्वार पे बैठे हैं, कुछ गेट पे बैठे हुए लोग हैं, उनको भी अंदर ले लेते हैं, तो उनको बता देते हैं कि बेसिकली क्या चीज है। और फेसबुक पे जितने भी हमारे लीडर्स और डिस्ट्रीब्यूटर सुन रहे हैं, तो उनको भी मैं यही चीज कहना चाहूँगा कि my dear friend, अब हमने एक Comfort Zone काट दिया है। मॉर्निंग का आठ बजे का जो वेबिनार है, ये कल से फेसबुक पे नहीं आएगा, ये सिर्फ और सिर्फ जूम पे आएगा, सिर्फ और सिर्फ जूम पे ही आएगा और आठ बजे से पहले आएगा। तो जिसको ज्वाइन करना है वो आठ बजे से पहले ज्वाइन करेंगे, जिसको ज्वाइन नहीं करना है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप अपने हिसाब से अपनी ज़िंदगी को काट सकते हैं, आपको कोई भी डिस्टर्ब करने वाला नहीं है। आना है तो आठ बजे के पहले पहले आप आ सकते हैं, सेशन पैनल खुला होगा, आठ बजे के बाद पैनल बंद हो जाएगा। फेसबुक पे भी फिर हम उसको एंट्री नहीं देंगे क्योंकि कल से फेसबुक पे ये जो सेशन है वो लाइव नहीं चलेगा। फेसबुक पे ये जो सेशन है वो लाइव नहीं चलेगा। तो my dear friend, अपने Comfort Zone से बाहर निकलिए, राइट। तो thank you so much ladies and gentleman, और अपनी अपनी टीम में इस चीज को ज्यादा से ज्यादा इस चीज को शेयर जरूर कीजिएगा कि कल से कहीं वो अपने Comfort Zone को लेके बैठे ना रहे। तो अगर उनको आना है तो वो यहाँ पे आ सकते हैं, क्योंकि आईडी हमने शेयर कर दी थी, राइट। आईडी हमने शेयर कर दी थी, मैं दोबारा से शेयर कर देता हूं। जो हमारा जूम मीटिंग का जो आईडी है तो वो आईडी है six five eight four two one two three four seven और जो उसका पासवर्ड है वन टू थ्री फोर। बिल्कुल सिंपल सा पासवर्ड है। तो my dear friend, अगर आप इस सेशन को डेली अटेंड करना चाहते हैं तो मोस्ट वेलकम है। ये सेशन ऐसे ही चलता आ रहा है, ऐसे ही चलता रहेगा, आप इसको जरूर अटेंड कर सकते हैं, लेकिन सुबह आठ बजे से पहले पहले, आठ बजे के बाद इसका कोई भी एंट्री नहीं होगा। तो thank you so much ladies and gentleman, आप सभी का हमारे साथ जुड़ने के लिए। कल सुबह आठ बजे फिर से मुलाकात होगी एक जबरदस्त सेशन के साथ, जबरदस्त चीजों के साथ। तब तक के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद। Thank you, thank you so much.